हलो गुड मॉर्निंग ओल अफ यू सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार मैं विविक कुमार यूवी कंपेट्सन्स चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तो रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूँ डेली करंट अपेर्स जी के जो कि आपका हिंदी और इंग्लिश लेंग्वेज में अपडेट्स हैं मेरे प्यारे साथियों आज 20 मार्च 2019 के करंट अपेर्स के हम बात करते हैं साथियों डेली करंट अपेर्स के लिए यदि आपने हमारा चैनल यूवी कंपेटिशन सब्क्राइब नहीं किया है तो यूवी कंपेटिशन चैनल को सब्क्राइब करें और साथि बैल आइकन दबाना ना भूले जिससे आपको हमारे द्वारा दिये गए अपडेट्स के इसके साथ यह आप राजिस्तान जी के और मैकनिकल इंजिनेरिंग पढ़ने के एक चुक है तो उसके लिए अनकेडमी एप पर मुझे फोलो करें अनकेडमी एप पर फोलो करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्किप्शन में मिल जाएगा आए शुरू करते हैं आज के मुखे समचार आए शुरू करते हैं नैशनल न्यूज राष्टे समचारों से पर्मर सुप्रेम कोट जज जस्टिस पिनाकी चंडरा गोस वाज रिकमंडेड तो बीदे फर्ष्ट लोग्पाल और अंटी क्रप्शन अंबुदमस्वें आप इंडिया जस्टिस गोस इजश्टी सेवन इज ए मैंबर अप दे नैशनल हुमर राइट्स कमिशन सिंस जून 2017 हिज नेम वाज फैनलाइस्ट एंड रिकमंडेड बाइड सेलेक्शन कमेटी कॉम्प्रमाइजिंग प्राइम मिनिस्टर नरिंद्र मोदी चीप जश्टिस रंजन गोगई लोगसभाई स्पीकर सुमित्रा महाजन एंड इमिनेंट जूरिष्ट मुकुल रस्तो सुप्रीम कोर्ट ने पूर्वन यायदिस जश्टिस पिनाकी चंद्र गोस को भारत का पहला लोगपाल या ब्रश्टचार विरोधी लोगपाल न्यूक्त किया गया है सर्सेट वर्शिय जश्टिस गोस जून दोजार सत्रे से राष्टे मानवदिकार आयोग एन एच आर्सी के सदस्य है प्रदानवंत्री नरेंद्र मोदी मुख्य न्यायदिस रंजन गोगई लोगसभाद देश सुमित्रा महाजन और प्रख्यात न्यायविद मुकुल सुप दिया गया और सिपारिश की गई नेक्स्ट थे आई हैल्प इनिसिएटिव तो प्रमोट डिजिटल इलेक्टोरल लिटरेशी नासाम हैज बिन लॉंचेज इन व्यू अब दे फॉर्थ कमिंग लोगसभा पोल्स इडिज जोएंट इनिसिएटिव ऑफिस ऑफिस ऑफ अक्षरता को बढ़ावा देने के लिए आई हैल्प पहल सुरू की गई है यह सब में मुख्य निर्वाचन अधिकारी और कॉमन सर्विस सेंटर के कार्या लेकी एक संयुक्त पहले सीयो मुकेश चंदर साहू ने आई हैल्प पहल की सुरूवात की है नेक्स बात करते हैं ए his account of 800 million us dollars to finance the new government's infrastructure projects the agreement was signed in presence of external affair Minister Sushma Sourach who watch on two-day visit to Mal港 the loc is part of 1.4 billion us dollars financial assistance announced by the Indian government during president Ibrahim сталay state visit in December 2018 इस समझोते पर विदेश मंत्री सुस्मा सोराज की उपस्तिती में हस्ताक्षर किये गए जो मालदियों की दो दिवसीय से माले यात्रा पर थी एलोसी दिसमर 2018 में राश्टेपत इबराहिम मौम्मद सौली की राज की यात्रा के दोरान 12 सरकार दोरा गोसित 1.4 बिलियन अमरिके डॉलर की बितसायता के एक हिस्सा है एक्जिम बैंक रिन एक पॉंट पिचेतर प्रतिसत प्यासदर और पंद्रे वर्स की अदायदी अवदी के साथ पांच वर्स की महलत के साथ आता है Next, Ola has signed a Memorandum of Understanding with the Government of Telangana to support the latter support in strengthening traffic infrastructure in the city The partnership would see Ola share intelligent insights that enable the Government to implement smart solutions to enhance mobility experience in the city and Ola religious state Ola ने तेलंगाना सरकार के साथ एक समझोता ग्यांबद AMOE पर हस्ताक्चर की है जो सेर में यात्यात के बुनियादी ढाचे को मजबूत करने में बाद के प्रियासों का समर्थन करता है Ola ने कहा है कि साज़ेदारी Ola share intelligence insight को देखेगी जो सरकार को सहर में गति सीलता अनुबव बढ़ाने के लिए स्मार्ट समाधानों को लागू करने में सक्चम बनाती है Next The Insolvency and Bank Reptory Board of India IBBI signed a Memorandum of Understanding with the Securities and Exchange Board of India CB बारतिय दिवाला और सोधन एचमता बोर्ड ने भारतिय प्रित्यवूती और विन्नीमिय बोर्ड से भी के साथ एक समझोता ज्यापन MOU पर हस्ताक्चर की है Next आए बात करते हैं appointment सिन्यूक्ति की प्रमोद सावन्त 48-45 years old Former Speaker of Goa Legislative Assembly and MLA for Sankhilim in North Goa was shown in as 11th Chief Minister of Goa Succeeding Manohar Parikar Who died after a prolonged battle with advanced pancreatic cancer He was given the oath of office and secrecy at Rajbhavan by Goa Governor Mrdula Sinna The entire cabinet of Manohar Parikar has been retained Goa विदान सभा के पूर्वे अध्यक्च और उत्री Goa के सांखे लिम से विदायक प्रमोद सावन्त ने Goa के 11-11 मुक्य मंत्री के रुप में सपत लिए है वे मनोहर Parikar के उत्रादिकारी हैं जिनकी म्रत्यू उन्नत अगनास्य के कैंसर से लंबे समय तक लड़ाई के बाद हुई है उन्होंने Goa की राज्यपाल, मर्दला, सिन्नान ने राजबहुन में बद और गुपनियते की सपत दिलाई मनोहर Parikar के पूरे मंत्री मंडल को बरकरार रखा गया है नेक्साइब बात करते हैं डिपेंस न्यूस रक्षा समाचारो की दे इनाग्रल अफरीका-India अफिल ट्रेनिक एक्सराइड टूरे निट्ट नेटिया अफ्रीकर नेशन्स काल्ड एफिन इंट्री रिप्रेजेंटिंग इंडिया भारत और अफ्रीकी देशों के लिए अफ्रीका भारत फिल्ड प्रिसिक्षन अभ्यास 2019 का उद्गाटन किया गया है जिसे एप इंडेक्स 19 कहा जाता है इसकी सुरुवात पूर्णे के ओध मिलेक्टरी स्टेशन में एक भव्य उद्गाटन समारों के साथ हुई उद्गाटन समारों में सत्रे अफ्रीकी देशों के साथ साथ भारत के प्रतिनी दुत्वे वाले मराथा लाइट इन फेक्टरी की एक टुकडी सामिल है अभ्यास का उद्देश से भागिदार देशों के लिए मानुतावादी खान, सायता और सान्ती संचलन कार्यों की योजना बनाना है Next, exercise मित्रा सक्ती is conducted annually as part of military diplomacy and interactions between armies of India and Sri Lanka The joint exercise for the year 2080-90 will be conducted in Sri Lanka अभ्यास मित्र सक्ती प्रतिवार्स भारत और स्रिलंका की सेनाओं के बीच सेन्य कुटनिती और बात्चीत के हिस्से के रूप में आयुजित किया जाता है वर्स 2018 के लिए सेफ्ट अभ्यास स्रिलंका में आयुजित किया जाएगा नेक्स्ट बिजनिस न्यूज युए पर समाचारों की बात की जाए तो हुंडाई मोटर गुरूप एंड ओला अनाउंस्ट ए स्ट्रेजिक पार्टनर्शिप अंडर विच हुंडाई मोटर कंपनी और किया मोटर कॉर्परेशन हुंडाई मोटर गुरूप और ओला ने एक रणनितिक साज़ेदारी की गोश्णा की है जिसके तैत हुंडाई मोटर कंपनी और किया मोटर कॉर्परेशन ओला में कुल तीन सो मिलियन डॉलर का निवेश करेगी जिससे यह अब तक का सबसे बड़ा संयुक्त निवेश होगा नेक्स्ट आए बात करते हैं स्पोर्ट्स नियुँज खेल समझारों की In Asian Youth Athletics Championship in Hong Kong Boys Medley Relay Team won a gold medal for Indian on the final day to help Indian youth team finish second in the overall medals tally with a total of 26 medals including 8 gold, 9 silver and 9 bronze medals. China topped the overall medal tally with 31 medals that included 12 gold, 11 silver and 8 bronze medals and Japan finished third with 20 medals that included 6 gold, 8 silver and 6 bronze. Hong Kong में Asian Youth Athletics Championship में लड़कों की medley Relay Team ने अंतिम दिन भारत के लिए स्वण पदक जीता. इसी के साथ बारतिय यूवा टीम कुल 8 स्वण, 9 रज़त और 9 कास्य सहीद, कुल 26 पदकों के साथ पद तालिका में दूसरी इस्तान पर रही. चीन 12 स्वण, 11 रज़त और 8 कास्य के साथ कुल 21 पदक जीत कर सीर्शिस्तान पर रहा और जापान 20 पदकों के साथ तीसरी इस्तान पर रहा जिसमें 6 स्वण, 8 रज़त और 6 कास्य सामिल थे. नेक्स्ट, बैंगलूरू FC क्लिंश दियर मेड़न इंडियन सुपर लीग, टाइटल एज राहूल भेके, फाउंड चैंपियंशिप विनिंग हैडर इन दाइंग मिनट्स अफ़ फाइनल अगेंस्ट एपसी गोवा इन मुंबई. बैंगलूरू FC ने अपना पहला इंडियन सुपर लीग खिताब जीता, मुंबई में FC गोवा के लिए के खिलाब फाइनल मुकाबले के अंतिम मिन्टों में ताहूल भाके के हैडर गोल ने बैंगलूरू को चैंपियंशिप जितने में मदद की, और आई बात करतें 24 एस ओड वरिष्ट पत्रकार और परियावर्ण कारेकरता डेरिल डी मिन्टे का चौतर वर्ष की आयू में एक संचिप्र विमारी के बाद मुंबई में निदन हो गया है तो मेरे प्यारे सातियों यह था आज के मुक्य समचार जो कि आपका करेंट है पिरसे सभी एक्जाम्स के लिए इंपोर्टर्ट है तो प्लीज लाइक, कमेंट, सेर और सब्क्राइब यूवी कंपेटिशन चैनल और आलसो फॉलो में और अनकेडमी इस्टाग्राम थैंक यू समच, धन्यवाद, आपका दिन सुभो